हेलो एवरीवन, आप सभी का Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा important topic kangaroo mother care होगा। कंप्लीट कॉन्सेप्ट मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। मेरी वीडियो खासियत आपको यहाँ पे हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में ही रिटन नोट्स प्रदान किए जाते हैं। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और जो भी फ्रेंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ आपको nursing से रिलेटेड वीडियो ऐसे ही मिलते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले हम समझेंगे कि kangaroo mother care क्या होता है। It is a method of care of preterm infant, यानी कि ऐसे बेबी जिनका जन्म समय से पहले हो चुका होता है, ऐसे बेबी क्या कहलाते हैं, हमारे प्रीटर्म बेबी कहलाते हैं। ठीक, तो प्रीटर्म बेबी की देखभाल करना, क्या देखभाल करने की एक ही विधि होती है जिसको हम क्या कहते हैं, kangaroo mother care कहते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा skin to skin contact between a mother and baby. जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, यहाँ पे क्या होता है, मदर और बेबी के बीच में स्किन से स्किन कॉन्टैक्ट, यानी त्वचा से त्वचा का एक आपस में संपर्क बना रहता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, during a kangaroo mother care baby is naked except diaper and parents specially mother chest should be bare. ठीक है, क्या कहना चाहता है, during a kangaroo mother care, ठीक, kangaroo mother care के दौरान क्या होना चाहिए, बेबी जो है नेकेड होना चाहिए एक्सेप्ट डायपर। ठीक है, डायपर को छोड़कर बेबी कैसा होना चाहिए, नेकेड होना चाहिए। और जो पेरेंट्स हैं, स्पेशली अगर हम मदर की बात करते हैं तो मदर की जो चेस्ट होती है वो कैसी होनी चाहिए, नेक्ड होनी चाहिए, नग्न होनी चाहिए। ठीक है, तभी जो है स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट हो पाएगा, राइट। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग पर्पज़ के, क्या इसके उद्देश्य होते हैं। तो सबसे पहला हमारा स्टेबलाइज बेबीज heart rate. ठीक है, याद रखिएगा बेबी के हृदय की जो धड़कन होती है, हृदय की जो दर होती है, उसको कैसे रखेगा, स्थिर रखता है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्या है, breathing pattern improves and become regular. ठीक है, जो श्वास का जो पैटर्न होता है, जो breathing पैटर्न होता है, उसमें यह सुधार लाता है और उसको रेगुलर करके रखेगा। ठीक है, नियमित करके रखता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या हमारा, oxygen saturation level is increases. ठीक है, ऑक्सीजन संतृप्ति जो लेवल होता है वो कैसा हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। देखिए ऑक्सीजन सैचुरेशन लेवल से मतलब क्या है, यानी कि जो हमारी जो सेल्स या टिश्यूज होती हैं, क्या उनको प्रॉपर जो है हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन मिल पा रही कि नहीं मिल पा रही, तो उसको हम क्या कहते हैं, ऑक्सीजन सैचुरेशन कहते हैं, राइट। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग एडवांटेजेस के, क्या क्या इनके लाभ होते हैं। तो सबसे पहला क्या है, mother makes more milk and has a better chance of breastfeeding. क्या कहना चाहता है, देखिए मदर मेक्स मोर मिल्क, यहाँ पे क्या होता है, माँ, माँ के स्तनों में जो है दूध का निर्माण बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा मात्रा में दूध बनता है। और क्या फ़ायदा होता है, और उससे जो breastfeeding के जो अवसर होते हैं वो बढ़ते हैं। क्लियर है, ठीक है, स्तनपान कराने का जो अवसर होता है बेहतर अवसर मिलता है एक माँ को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, वेट ऑफ baby इंक्रीजेज, ठीक है, बच्चे का जो वजन है वो बढ़ता है kangaroo mother care से, राइट। चलिए अगला क्या है, बेबीज स्टे वार्मर, जो हमारा बच्चा होता है, जो बेबी होता है वो कैसा होता है, गर्म बना रहता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, बेबीज क्राइज लेस, ठीक है। और देखिए क्या फ़ायदा होता है kangaroo mother care का, जो बच्चे होते हैं वो हमारे कम रोएंगे, ठीक है, कम रोते हैं। अगला क्या हमारा, बेबीज हैज़ इम्प्रूव स्लीप, और बच्चे की नींद में जो है वो भी सुधार होता है, ठीक है, बच्चा जो है खूब सोता है, है ना। चलिए अगला पॉइंट क्या हमारा, makes strong bond between a baby and mother in और फैमिली, ठीक है। क्या कहना चाहता है, बच्चे की, बच्चे और माँ या उसके परिवार के बीच में जो एक बॉन्ड होता है वो कैसा होगा, एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा, राइट। चलिए अगला एडवांटेज क्या है, baby has a decrease pain, ठीक है, और बेबी में जो भी दर्द होगा वो बहुत कम देखने को मिलेगा, ठीक है, उसमें दर्द बहुत उसके बेबी को कम होगा, राइट। चलिए अगला क्या है, risk of infection will be reduce, ठीक है, जो संक्रमण का खतरा है वो भी कम हो जाएगा। चलिए अब हम देखेंगे baby position during in KMC, ठीक है, kangaroo mother care के दौरान बेबी को किस कैसे पोजीशन दी जाती है, क्या इसका प्रोसीजर होता है। चलिए इस फिगर के माध्यम से हम समझेंगे, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट जो हमारा पॉइंट होगा, याद रखिएगा, मदर या उसकी फैमिली, जो भी मदर या फादर है, ठीक है, उसका जो चेस्ट होता है, स्पेशली हम यहाँ पे मदर की बात करेंगे तो मदर का जो चेस्ट होगा वो कैसा होना चाहिए, नेक्ड होना चाहिए, नग्न होना चाहिए, राइट। चलिए दूसरा मैंने आपको क्या बताया था, बच्चे को, बच्चे को केवल डायपर पहनाना है, बाकी बिल्कुल जो है हमें उसको नग्न अवस्था में रखना है, ठीक है, नेकेड रखना है, ठीक। तीसरा पॉइंट क्या होगा, याद रखिएगा, बेबीज बिटवीन मदर ब्रेस्ट। अब बेबी को हम कैसे रखेंगे, जो माँ के स्तन होते हैं दोनों स्तनों के बीच में हम बेबी को रखते हैं, ठीक। चलिए याद रखिएगा जो चेस्ट होगा और जो मदर की जो चेस्ट होगा वो एक दूसरे से कांटेक्ट में बने रहेंगे, राइट। चलिए अगला क्या है हमारा, head turn to one side. अब बेबी के हेड को हम क्या करेंगे, एक तरफ जो है टर्न कर देंगे, जैसे कि आप ये फिगर में भी देख रहे हैं, राइट। चलिए इसके बाद क्या होता है, सपोर्ट बेबीज बॉटम, और जो बेबी का जो, आ, लोअर जो पार्ट होता है उसको हम सपोर्ट करके रखेंगे, जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, देखिए ये है, ठीक है। चलिए अगला क्या है, form frog like leg position देंगे बच्चे को, ठीक है, यानी कि जो बच्चे की जो टांगें होती हैं, जैसे आपने देखा होगा मेढक की जो टांगें कैसी होती हैं, फैले होती हैं, वैसे ही जो है हम लोग यहाँ पे बच्चे की टांगों को जो है फ्रॉग के जैसे बिल्कुल फैला के रखेंगे, जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं, देखिए ये टांगें इसकी, है ना। चलिए ठीक है, तो इस प्रकार जो है हम लोग क्या करते हैं, kangaroo mother care baby को पोजीशन देते हैं, ठीक है, kangaroo mother care में, राइट।
चलिए अब हम देखेंगे डिसकंटिन्यूशन ऑफ KMC, यानी कि हमारा kangaroo mother care कब जो है डिसकंटिन्यू कर देना चाहिए, यानी कि कब रोक देना चाहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा कब रोकना चाहिए। तो सबसे फर्स्ट हमारा पॉइंट है post conceptional age reaches forty weeks, यानी कि जब पोस्ट कॉन्सेप्शनल एज होती है वो कब पहुंच जाए आपकी फोर्टी वीक्स में पहुंच जाए, ठीक है। अब याद रखिएगा यहाँ पे जो पोस्ट कॉन्सेप्शनल एज है वो क्या होता है, याद रखिएगा जो गेस्टेशनल एज होती है और आपकी पोस्ट नेटल एज या क्रोनोलॉजिकल एज होता है, उन दोनों का एडिशन, ठीक है, उन दोनों का योग जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, पोस्ट कॉन्सेप्शनल एज, यानी कि शॉर्ट में पीसीए कह देते हैं, राइट। चलिए अब हम यहाँ पे समझेंगे कि गेस्टेशनल एज क्या होती है। तो याद रखना महिला की लास्ट जो पीरियड होगा, लास्ट पीरियड के बाद जो पहले दिन से लेके बच्चे के जन्म से पूर्व, ठीक है, बच्चे के जन्म से पूर्व तक का जो भी समय होता है वो क्या होता है, हमारा गेस्टेशनल एज होगा, राइट। चलिए अब हम देखते हैं यहाँ पे पोस्टनेटल एज या क्रोनोलॉजिकल एज क्या होता है, ठीक है। देखिए क्रोनोलॉजिकल एज क्या होता है, बच्चे का जन्म हो गया, ठीक, बच्चे के जन्म से लेके अभी तक की यानी कि जो करंट डेट होगी, ठीक, उतने बीच में जो भी इसका समय होगा उसको हम क्या कहेंगे, क्रोनोलॉजिकल एज या पोस्टनेटल एज कहेंगे, राइट। तो अब ये कैसे निकाला जाएगा, तो याद रखिएगा गेस्टेशनल एज हमें मालूम है, जो भी गेस्टेशनल एज होगी हमारी वो और प्लस उसमें हम कितना कर देंगे, क्रोनोलॉजिकल एज जो होगी, ठीक है, या पोस्टनेटल एज होगी, उन दोनों को जोड़ अगर दिया जाए तो हमें पोस्ट कॉन्सेप्शनल एज जो है हमें प्राप्त हो जाएगी। और ये लगभग कितनी होनी चाहिए, फोर्टी वीक्स की होनी चाहिए। अब अगर फोर्टी वीक्स की है तो हम kangaroo mother care को डिस्कनेक्ट कर देंगे, नहीं देंगे बेबी को, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, वेट अप्रॉक्सीमेटली 2500 ग्राम। अगर बेबी का जो वजन है लगभग अगर 2500 ग्राम हो जाए तो उस कंडीशन में भी जो है हम लोग KMC को डिस्कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, नहीं देंगे या रोक देंगे, क्लियर है। चलिए अगला क्या है, रिगलिंग आउट। रिगलिंग आउट का मतलब क्या होता है, जब बच्चा छटपटाता है, ठीक, तो उसको हम क्या कहते हैं, रिगलिंग आउट कहते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, पुल्स लिम्ब आउट, ठीक है, यानी कि बच्चा, आपने देखा होगा कि बच्चे जो हैं अपने हाथ पैरों को जो है बाहर की ओर जब निकालते हैं, ठीक, तो उस कंडीशन में भी हम KMC नहीं देंगे, ठीक है। चलिए अगला क्या है, क्राइस विगरसली। अगर बच्चा जो है बहुत ज़ोर ज़ोर से रो रहा है, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी KMC स्टॉप कर देंगे, ठीक। चलिए अगला पॉइंट क्या है, बेबी अनकंफर्टेबल। अगर बेबी जो है बच्चा हमारा असुविधा महसूस कर रहा है, ठीक, असुविधाजनक महसूस कर रहा है, कंफर्ट नहीं महसूस कर रहा है, तो उस कंडीशन में भी हम KMC नहीं देंगे या स्टॉप कर देंगे, राइट। आशा करता हूँ टॉपिक आपको अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपको टॉपिक अच्छा लगा तो उसे लाइक ज़रूर किया करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। यदि वीडियो अच्छा लगा है और मेरा चैनल अच्छा लगा है तो उसे प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए take care and bye bye, thank you so much.